I am sorry सिस, लेकिन अगर उसे कॉस्ट्यूम डिपार्टमेंट छोड़ना है तो इसका खुद का डिसीजन होगा।
अगर वो लड़की इतनी टैलेंटेड है तो उसे सपोर्ट करना चाहिए।
तो तुमने क्या फैसला किया है? क्या तुम उसे हायर करोगे?
हाँ, क्यों नहीं, उसके रिजल्ट्स काफ़ी कमाल के आए हैं।
आना, तुम्हें अपनी बहन पर गर्व होता होगा ना?
हाँ, मुझे गर्व क्यों नहीं होगा, आखिर वो मेरी बहन है।
Yana, तुम्हारा एंड्री के साथ कैसा चल रहा है? क्या तुमने उसके साथ शादी करने का फैसला कर लिया है? देखो, मुझे बिल्कुल गलत मत समझना, मैं एक बॉस होने के नाते तुमसे ये पूछ रहा हूँ। हो सकता है तुम्हें वेकेशन के लिए लंबी छुट्टी लेनी पड़ी, तुम्हारे हनीमून के लिए।
इस बात को माफ नहीं किया जा सकता।
गलत बात है, अगर ये प्रैंक है तो बहुत ही बेहुदा है, बिल्कुल बेहुदा।
क्या तुम मेरे करियर को बर्बाद करना चाहती हो? इसीलिए यहाँ बुलाया है हमें।
मैं जा रही हूँ अभी इस वक्त।
मैं भी जा रही हूँ।
बिल्कुल गलत बात है।
एक आइडिया आया, क्यों ना हम दोनों अपने नाम को जोड़कर एक ऐसा नाम रखें जिससे हम दोनों का दिल ना टूटे।
कैसे?
देखिए, हम
मैंने तुम्हारे लिए इतना कुछ किया है और तुमने मेरी नजरों से दूर चली जाओ। यहाँ खड़ी रहोगी तो पता नहीं मैं क्या कर बैठूंगी।
ओह my गॉड, हाँ ज़रूर। तुम वाकई मेरी मदद कर रही हो। ये नेचुरल ब्यूटी की इंटरनेशनल स्क्रिप्ट है जो रिलीज होने वाली है, समझ गई ना? कर दोगी ना?
ठीक है।
और ट्रांसलेशन ब्यूरो को बताना ये बहुत अर्जेंट है, कल सुबह सबसे पहले इसी की ज़रूरत होगी। ठीक है। सुनो, क्या तुम इसको सेट पे लेके आ सकती हो? क्योंकि Ana मुझे वहाँ सुबह खुद लेकर आने वाली है।
ठीक है, मैं ऐसा ही करूँगी। ट्रांसलेटर से स्क्रिप्ट लेकर पहुँचा दूंगी।
<laughs> तुम वाकई अच्छी दोस्त हो।
ओ,
सॉरी, अब मुझे जाना होगा। बाकी का सामान मैं कल पिकअप कर लूंगी।
हम साथ में अच्छा काम करते हैं, हम दोनों की बात कर रही हूँ।
बिल्कुल।
<laughs> हम दो जिसमें एक जान की तरह हैं, सही कहा ना? सुनो, हमें हर काम मिलकर करना चाहिए, क्योंकि ऐसे काम अच्छा होता है। हम एक परिवार की तरह हैं, है ना?
इसमें समझने वाली क्या बात है? तुम, मैं, ओलियामा, जोरियाना, हम सब एक परिवार ही तो हैं। जोरियाना, मैं उसकी मदद करके आता हूँ। जोरियाना।
इस बात से उन दोनों का क्या लेना देना है? तुम आखिर किस तरह के आदमी हो? मेरी तो ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। पता नहीं कैसे तुमसे मोहब्बत कर बैठी है, पता नहीं क्या होने वाला है। क्या तुम मुझे कभी प्रपोज भी करोगे या नहीं? मैं शादी के लिए इंतज़ार नहीं करना चाहती।
लियोबा, तुमने पूरी शाम मुझसे कोई बात नहीं की। सब ठीक तो है ना?
मैं थक चुकी हूँ। यही बात मैं तुम्हें घर आते वक्त रास्ते में पाँच बार बता चुकी हूँ, तुमने सुना ही नहीं। तुम्हें मेरी बात समझ में नहीं आती या मेरी भाषा समझ में नहीं आती।
हाय।
हाय।
थक गई हो? हाँ
हाँ, खासकर ल्यूबा। ये पता नहीं क्यों मुझे बिना बात के डांटे जा रही है।
<laughs> हाय।
हम्म। हाय, कैसी हो तुम?
मैं ठीक हूँ। मैंने अपना ऑनलाइन कोर्स टाइम पर कंप्लीट करके सर्टिफिकेट को सबमिट कर दिया। अब चकासी सिलिकोटपुट में वो असाइनमेंट को चेक कर रहे हैं।
वाह, <laughs> तुम तो बहुत ही होशियार हो।
बेटा, क्या वो लोग तुम्हें डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में जॉब देने वाले हैं जैसा तुम चाहती हो?
ओह, thank you. उम्मीद है मिलनी तो चाहिए।
बहुत मुबारक हो मेरी बच्ची।
<laughs> आप सबका शुक्रिया, लेकिन अब सब कुछ डेनिस के फैसले पर डिपेंड करता है क्योंकि वो कंपनी का सीईओ है।
देखो डेनिस ये सब तुम्हें ही देगा, देख लेना।
हम्म हम्म, उसे तुम्हें जॉब देनी ही पड़ेगी क्योंकि हमारी आना है ही इतनी ऑसम।
चलो गर्ल्स, क्यों ना हम इस खुशी में मिलकर आज एक छोटा सा सेलिब्रेशन करें।
हाँ, ये सही कहा।
<laughs> बिल्कुल सही। ओह, चीज केक्स। ये लो।
मुझे तुम पर बड़ा ही नाज है। तुम स्कूल में कितनी कमजोर थी, बिल्कुल भी पढ़ाई लिखाई में ध्यान नहीं देती थी और अब बड़ी कामयाब हो गई हो।
इसकी बात पर ध्यान मत देना, आज इसका मूड थोड़ा खराब है। और स्कूल में तुम्हारे नंबर कम इसलिए आते थे क्योंकि तुम बोर होती थी, पर अब तुम कुछ ऐसा कर रही हो जो तुम्हें पसंद है। ये निकाल लिया।
मुझे समझ में नहीं आता कि डेवलपमेंट डिपार्टमेंट आखिरी वक्त तक कर क्या रहा था, लेकिन Yana का सिलेक्शन हो गया। मुझे यकीन नहीं होता, लेकिन उसने अपने सारे कोर्सेज कंप्लीट कर लिए।
हम्म, वही आसान से कोर्सेस जहाँ बिना कुछ किए ही सर्टिफिकेट्स मिलते हैं।
यही बात तो अजीब है मॉम। मैंने पता किया, लेकिन वो इतनी जल्दी सर्टिफिकेट्स नहीं देते हैं। लोग काफ़ी सारे ट्रायल्स करने के बावजूद भी ये सर्टिफिकेट नहीं हासिल कर पाते हैं, क्योंकि ये काफ़ी टफ है। और मुझे ये बताते हुए बेहद खुशी हो रही कि Yana ने आसानी से क्लियर कर लिया।
फिर तो Yana स्मार्ट लड़की है।
मुझे लगता है कि ये उन लोगों के ब्लड में ही है। दोनों ही बहुत टैलेंटेड हैं।
मुझे उसकी फैमिली के बारे में नहीं पता, लेकिन Yana बहुत ही ईमानदार और मेहनती लड़की है। वो को वर्कर के साथ आसानी से घुल मिल जाती है। अगर तुम उसे अपनी टीम में लोगे तो मुझे अपने चैनल से उसके जैसे एम्प्लॉय खोने का दुख होगा।
I am sorry सिस, लेकिन अगर उसे कॉस्ट्यूम डिपार्टमेंट छोड़ना है तो इसका खुद का डिसीजन होगा।
अगर वो लड़की इतनी टैलेंटेड है तो उसे सपोर्ट करना चाहिए।
तो तुमने क्या फैसला किया है? क्या तुम उसे हायर करोगे?
हाँ, क्यों नहीं, उसके रिजल्ट्स काफ़ी कमाल के आए हैं।
Ana, तुम्हें अपनी बहन पर गर्व होता होगा ना?
हाँ, मुझे गर्व क्यों नहीं होगा, आखिर वो मेरी बहन है।
मैं सच कह रही हूँ, एक बार आप उस जगह को देख लेंगी ना जो हैना ने मेरी बेकरी के लिए फाइनल की, आप खुद कहेंगी बड़ी अच्छी लोकेशन है।
मैं तुम्हारे इस फ्रेंड हैना की बातें बहुत सुन चुकी हूँ, लेकिन वो जगह मैं अपनी आंखों से देखना चाहती हूँ। आखिर उस जगह में ऐसा है क्या? और वो बेकरी सिर्फ तुम्हारी नहीं हमारी है।
हाँ हाँ, हमारी है, हम दोनों की है। आ जाइए।
यहाँ से कितनी दूर है?
ज्यादा दूर नहीं है, बस आधे घंटे की दूरी पर है।
तो फिर चलो।
सुनिए माँ, ओजाना, आप दोनों कहाँ जा रही हैं?
मार्केट जा रहे हैं।
हाँ, हम मार्केट जा रहे हैं।
एक मिनट रुकिए, मैं भी आप लोगों के साथ चलती हूँ। मैं अभी आ जाऊंगी।
हमारे साथ आकर क्या करोगी? जरूरत का सारा सामान तो खरीद लिया है।
लेकिन मुझे पता नहीं मुझे क्या चाहिए, शायद जब आऊंगी तब
जब इतनी कंफ्यूज हो तो घर पर ही रुक जाओ। आज Ana का लाइव शो है, नेचुरल ब्यूटी शो। बस थोड़ी देर में ही लाइव होने वाला है। तुम्हारे चक्कर में हमें मार्केट से आते हुए लेट हो जाएगा। हमें जल्दी वापस आकर शो भी देखना है।
आप अपना मूड बना लीजिए, फिर हमें कॉल करके वहाँ आ जाइएगा।
हम जल्दी वापस
हम जल्दी वापस आ जाएंगे।
हाँ ठीक है, हाँ आप दोनों ही चली जाइए।
हे, मैं तुम्हें ढूंढ रहा था, कितने कॉल्स किए लेकिन तुमने पिक ही नहीं किया।
हाँ, सॉरी, मैं कॉस्ट्यूम्स को अरेंज करने में बिजी थी, इसलिए फोन नहीं देख पाई।
मैं तुम्हारी मदद कर देता हूँ।
नहीं नहीं नहीं, थैंक्स, मैं तुम्हें ऐसे सबके सामने शर्मिंदा नहीं करना चाहती। सीईओ ड्रेसेस को उठाकर ले जाते अच्छा नहीं लगेगा।
इट्स ऑल राइट, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक काम करते हैं, मैं तुम्हारी ड्रेसेस में हेल्प करता हूँ, बदले में तुम अपने पाँच मिनट दे देना। हम चल के कहीं कॉफ़ी पीते हैं, मुझे तुमसे कुछ इंपॉर्टेंट बात करनी है।
ठीक है।
तुम्हारी बनाई कॉफ़ी मुझे पसंद आती है।
थैंक्स। मैं बताना चाहता हूँ मैं तुमसे काफ़ी इम्प्रेस्ड हूँ। मेरा मतलब है Yana, तुमने बहुत अच्छा काम किया। तुमने अपना कोर्स काफ़ी जल्दी ख़त्म कर लिया और एग्ज़ाम्स भी आसानी से पास कर ली। तुम काफ़ी टैलेंटेड हो। मुझे यकीन है कि तुम कोई सा भी जॉब काफ़ी अच्छे से हैंडल कर पाओगी।
सही है, फिर भी तुम मुझे जॉब नहीं देने वाले।
क्या मतलब है मैं ऑफ़र नहीं कर रहा हूँ? मुझे तुम जैसे टैलेंटेड लड़की की ही ज़रूरत है। Yana, मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ डेवलपमेंट डिपार्टमेंट ज्वाइन करो।
रियली? डेनिस, मैं मैं सच में आज बहुत खुश हूँ।
मैंने तुम्हारे टेस्ट असाइनमेंट्स देखे और मैं कहना चाहता हूँ कि तुम्हारे आइडियाज़ वाकई बहुत कमाल के हैं। वो बहुत इंटरेस्टिंग और काफ़ी ओरिजिनल है।
Thank you.
Yana, तुम्हारा एंड्री के साथ कैसा चल रहा है? क्या तुमने उसके साथ शादी करने का फैसला कर लिया है? देखो, मुझे बिल्कुल गलत मत समझना, मैं एक बॉस होने के नाते तुमसे ये पूछ रहा हूँ। हो सकता है तुम्हें वेकेशन के लिए लंबी छुट्टी लेनी पड़ी, तुम्हारे हनीमून के लिए।
मैंने अभी फैसला नहीं किया है। एंड्री मेरे जवाब का इंतज़ार कर रहा है। क्या मैं तुमसे एक सवाल पूछ सकती हूँ, मेरे बॉस होने के नाते नहीं, बहन के पति होने के नाते?
श्योर।
क्या तुम्हें कभी Ana से शादी करना एक गलती लगा?
सच कहूँ तो मुझे ऐसा लगता है।
क्या तुम्हें लगता है ज़िंदगी बेहतर होती अगर तुम किसी और लड़की से शादी करते?
एक्चुअली इस बारे में मैंने कभी सोचा नहीं है। मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी सिर्फ Ana को ही चाहा और Ana से ही शादी करने के बारे में सोचा था और किसी से नहीं। मुझे लगता है शादीशुदा ज़िंदगी में कभी कभी ऐसा वक्त आता है और ये किसी भी शादीशुदा ज़िंदगी में होना एक आम बात है।
लेकिन क्या तुम खुश हो?
और तुम्हें क्यों लगता है मैं खुश नहीं होऊंगा? मैंने उसी लड़की से शादी की जिससे मैं प्यार करता हूँ।
तुम्हें सच नहीं पता डेनिस। शायद तुम्हें ये सही लगता होगा, लेकिन तुम खुद महसूस नहीं कर सकते कि मैं तुम्हारे साथ नहीं हूँ। क्या तुम वाकई खुश हो? हाँ, तुम्हें तो खुश होना ही चाहिए। थैंक्स अ लॉट कॉफ़ी के लिए और खुशखबरी के लिए। अब मुझे वापस जाकर कॉस्ट्यूम डिपार्टमेंट को संभालना होगा।
कंग्रेचुलेशंस, तुम अब से ऑफिशियली हमारी टीम का हिस्सा बन चुकी हो। जल्द ही तुम्हें ऑफर लेटर मिल जाएगा और तुम हमारी कंपनी में काम करना शुरू कर सकती हो।
तुम्हारा शुक्रिया डेनिस, तुमसे बाद में मिलती हूँ।
Good bye.
क्या तुमने मुझे कॉल किया था?
क्या मैंने कॉल किया? मैं तुम्हें आधे घंटे से ढूंढ रही हूँ। कंटेस्ट की ट्रांसलेशन स्क्रिप्ट कहाँ पे है?
वेल, वो किसी भी मिनट मुझे मिलने ही वाली है, आते ही दे दूँगी।
मैं इसे कब से ढूंढ रही हूँ, वो भी एक घंटे से। तुम्हारी इस लापरवाही और गैर ज़िम्मेदारी की वजह से अब मेरे पास शो के लिए रेडी होने का भी वक्त नहीं है। हम लाइव शो करने जा रहे हैं, अब मैं इसे होस्ट कैसे करूँगी? आज जो भी होगा उसकी वजह से मैं तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ूँगी।
क्या यहाँ सब कुछ ठीक है? <laughs> तुम तैयार हो? वैसे भी कंटेस्टेंट भी रेडी है जाने के लिए। हम एक घंटे में ऑन एयर जाने के लिए तैयार हैं। चलो फिर चलते हैं। <laughs>
मुझे नहीं पता तुम कैसे करोगी, लेकिन वो ट्रांसलेशन मुझे अभी लाके दो, समझ गए?
बिल्कुल यही यहाँ पर डिस्प्ले के शुरू होगा और कुर्सियाँ और मेज हम वहाँ रख देंगे।
नहीं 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 नहीं, रुको रुको।
बिल्कुल। क्या?
डिस्प्ले केस वहाँ होना चाहिए जहाँ से वो नजर आए, सामने, बिल्कुल सामने होना चाहिए ताकि कस्टमर यहाँ से देख पाए।
नहीं नहीं, हम उसे वहाँ नहीं रख सकते हैं। मैं इसे वहाँ इसलिए नहीं रख सकती क्योंकि ये उत्तर दिशा में है। मैंने इंटरनेट पर पढ़ा है, फेंग शुई में कहते हैं उत्तर की तरफ नेगेटिव एनर्जी होती है। हमको इसे दक्षिण की तरफ रखना चाहिए, यहाँ पॉजिटिव एनर्जी है। तीन टांगों वाले मेंढक के पुतले के साथ। एक्चुअली हमको नौ रखने चाहिए क्योंकि वो बहुत गुड लक लेकर आते हैं।
मेंढक?
हाँ, मेंढक।
मुझे मेंढक बिल्कुल पसंद नहीं है।
लेकिन क्यों? वो बहुत क्यूट दिखते हैं कैटरीना, प्लीज। और हमें तो अपनी कन्फेक्शनरी का लोगो भी मेंढक का ही बनाना चाहिए।
एक कन्फेक्शनरी का लोगो तीन टांगों वाला मेंढक होगा जिसके मुंह में कुछ रखा होगा।
क्यों?
हाँ, हाँ तो फिर यहाँ थोड़ा सा जंगल भी उगा दो ताकि मच्छर पनपने लगे, और बेकरी का नाम रख देना अनहेल्दी दुकान।
कन्फेक्शनरी का नाम होगा जैनेट।
इंटरेस्टिंग, वेरी इंटरेस्टिंग। हम साथ में बिजनेस कर रहे हैं लेकिन बेकरी का नाम तुम्हारे नाम पर होगा।
हाँ हाँ, क्योंकि मेरा नाम सुनने में बहुत इंटरेस्टिंग लगता है।
मैं ये नहीं कह रही हूँ कि हमें इसका नाम कैटरीना रखना चाहिए, लेकिन हम इसका नाम कुछ और रख सकते हैं, जैसे क्यूट स्वीट शॉप। ये बहुत अच्छा रहेगा।
एक आइडिया आया, क्यों ना हम दोनों अपने नाम को जोड़कर एक ऐसा नाम रखें जिससे हम दोनों का दिल ना टूटे।
कैसे?
देखिए, हम अपने नाम का पहला अक्षर ले सकते हैं, जैसे जाना और कैटरीना।
तो इसका नाम जानका रख सकते हैं।
बिल्कुल सही, जंका।
हम्म? हाँ, तो एक और काम करते हैं, मेरे तरीके से जोड़कर देखेंगे और फिर शॉप के अंदर हर जगह जैकेट्स को टांग देंगे और तुम्हारे मेंढक को भी यही रख देंगे।
हद है मैडम जी, आपको कुछ भी पसंद नहीं आता है। आपके ऐसे आइडियाज़ की वजह से हमारा बिज़नेस शुरू होने से पहले ही फ्लॉप हो जाएगा।
ओजाना, तुम बिल्कुल बच्चों की तरह हो। तुम्हें बड़ों की तरह सोचने की ज़रूरत है। अभी अपने दिमाग का सही इस्तेमाल भी कर लिया करो। हाँ।
आपको फेंगशुई की समझ ही नहीं है।
ये Yana कहाँ रह गई? अभी तक आई क्यों नहीं? आज ये मुझे मरवा के रहेगी।
हेलो, आप कैसे हैं?
हेलो, मैं ठीक हूँ।
आप बहुत अच्छी लग रही हैं। क्या हम एक इंटरव्यू कर सकते हैं?
बिल्कुल, बहुत खुशी से।
आना, अम, सबसे पहले ये बताइए कि आप नर्वस हैं? क्योंकि मैंने सुना है कि आज आपके विदेशी गेस्ट हैं।
बिल्कुल, मैं थोड़ी सी नर्वस तो हूँ। हम लोग अभी लाइव होने जा रहे हैं और रही बात कंटेस्टेंट्स की तो ये सच है, आज कई देशों से गेस्ट्स आने वाले हैं।
इस तरह के बड़े शो के होस्ट होना बहुत ज़िम्मेदारी का काम होता है।
बिल्कुल, इसलिए शो की मैंने काफ़ी तैयारी की है।
क्या यह बात सच है कि आप मेहमानों से इंग्लिश में बात करने जा रही हैं?
हाँ, सच कहा, इंग्लिश में।
इसका मतलब है आप सिर्फ़ ब्यूटीफुल ही नहीं बल्कि बहुत ही टैलेंटेड हैं।
<laughs>
अरे, तुमने इतनी देर कहाँ लगा दी? आना कब से स्क्रिप्ट के बारे में पूछ रही है, मेरे डर के मारे हालत खराब हो रही थी।
जितना जल्दी हो सके मैं आ गई हूँ। मैं ट्रांसलेशन ऑफ़िस में फंस गई थी।
मुझे बाद में बताना।
इंटरव्यू के लिए थैंक्स और शो के लिए best of luck.
Thank you.
अब चलें?
ये लो ट्रांसलेटेड स्क्रिप्ट।
हाँ लिया, कसम से एक बार भी ऐसी हरकत की तो बस यहाँ से बाहर हो जाओगी।
इसमें मेरी कोई गलती नहीं है, ये ट्रांसलेशन ब्यूरोज की वजह से हुआ।
मेरी नज़रों के सामने से चली जाओ, मेरे पास कुछ ही मिनट है तैयारी के लिए और तुम्हारे बहाने सुनने में मैं उन्हें बर्बाद नहीं करूँगी। और अब इतने सारे सवालों को अंग्रेजी में कैसे याद करूँ? क्या तुम खूबसूरती चुनोगी? ये कौन सा शब्द है? तुम कौन सा शब्द चुनोगी?
जल्दी यहाँ आ जाओ, आना का शो शुरू होने वाला है। आओ लूबा, बैठ जाओ।
भाभी कहाँ है?
मेरे ख्याल से वो घर वापस आती ही होंगी।
एक्सक्यूज मी प्लीज़।
वो थोड़ा लेट हो गई है क्योंकि उनको बैंक में थोड़ा टाइम लग गया था।
हेलो प्यारे दर्शकों, आपका स्वागत है अपने favourite TV talk show natural beauty में। आज का एपिसोड इसलिए है क्योंकि आज यहाँ दुनिया के हर देश से गेस्ट और कंटेस्टेंट आए हुए हैं। Models, actresses, singers, beauty queens सब यहाँ पर हैं। प्लीज हमारे चार्मिंग गेस्ट का स्वागत कीजिए।
क्यों ना सबसे पहले हम अपने कंटेस्टेंट्स के बारे में थोड़ा बहुत जान लें। हाय।
हेलो।
यहाँ देखकर हमें बहुत खुशी हुई। आपका नाम क्या है?
हेलो, मेरा नाम जेन है। मैं कनाडा से एक सिंगर हूँ।
खुशी हुई तुमसे मिलके। प्लीज़ हमारे दर्शकों को ओबेसिटी से रिलेटेड अपने स्ट्रगल के बारे में ज़रा बताइए।
क्या?
ये किस बारे में बात कर रही है? कौन सी ओबेसिटी?
क्या तुम मजाक कर रही हो? मुझे अपनी पूरी जिंदगी में कभी ये प्रॉब्लम नहीं हुई।
एक बार जोरदार तालियां हमारे पहले कंटेस्टेंट के लिए। हम सब के लिए खुशी की बात है कि आप हमारे शो पे आए हो। जहाँ तक मुझे पता है, आपकी वज़न की प्रॉब्लम आपकी ड्रिंकिंग हैबिट की वजह से शुरू हुई थी। हमें बताइए।
ये सच नहीं है, तुम झूठ बोल रही हो। ये करने के लिए तुम्हें किसने पैसे दिए हैं? तुम ऐसा क्यों कर रही हो? मैंने कभी ड्रिंक भी नहीं की है। मुझे अल्कोहल से एलर्जी है। मैं तुम पे केस कर दूंगी।
अरे यार, क्या इसने क्वेश्चंस को मिक्स कर दिया है? इसकी स्क्रिप्ट किसने लिखी है?
मैंने तुम्हें कहा भी था Yana, एक दिन अपनी बर्बादी की वजह तुम खुद बनोगी। लेकिन इस वक्त जो भी हो रहा है वो किसी की सोची समझी साजिश लग रही है।
इस बात को माफ नहीं किया जा सकता।
गलत बात है। अगर ये प्रैंक है तो बहुत ही बेहुदा है, बिल्कुल बेहुदा।
क्या तुम मेरे करियर को बर्बाद करना चाहती हो? इसीलिए यहाँ बुलाया है हमें।
मैं जा रही हूँ अभी इस वक्त।
मैं भी जा रही हूँ।
बिल्कुल गलत बात है।
ये सब क्या हो रहा है? क्या यहाँ ये होने वाला था? क्या ये प्रैंक है?
प्लीज़ मैं माफ़ी चाहता हूँ, रुक जाइए प्लीज़।
हाँ।
जेन प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, शो छोड़कर मत जाओ। आना, आना, ये सब क्या हो रहा है?
आना को क्या हुआ? वो बेहोश हो गई क्या? शायद
ऐसा ही लगता है।
मुझे ये समझ नहीं आ रहा है, इसने अपने शो पे ऐसा क्यों किया?
अच्छा हुआ भाभी ने ये सब नहीं देखा, वरना वो घबरा जाती।
तुम लोगों ने टीवी बंद क्यों रखा है? आना का लाइव शो चल रहा है।
वो असल में
शो जल्दी खत्म हो गया है।
खत्म हो गया से क्या मतलब? अभी तो शो शुरू होने का वक्त है।
हाँ लेकिन
उन लोगों ने किसी प्रॉब्लम की वजह से शो कैंसिल कर दिया।
अच्छा।
भाभी आप प्लीज फिक्र मत कीजिए, ऐसा तो टीवी पर होते ही रहता है, इसमें चिंता की क्या बात है।
लेकिन मेरा वो शो देखने का बहुत मन था।
पता नहीं ये सब कैसे हो गया। बाहर रिपोर्टर्स की भीड़ लगी हुई है और सारे कंटेस्टेंट्स के मैनेजर्स भी चिल्ला रहे हैं। इतना बड़ा स्कैंडल खड़ा कर रहे हैं। टिम सबके सामने गिड़गिड़ाकर माफ़ी मांग रहा है, रो रहा था। तुम कैसी हो? क्या तुम ठीक हो?
इतनी बड़ी गलती सिर्फ़ तुम्हारी वजह से हुई है। तुमने मुझे गलत ट्रांसलेशन क्यों दी? मैंने तुम्हारे लिए इतना कुछ किया है और तुमने मेरी नज़रों से दूर चली जाओ। यहाँ खड़ी रहोगी तो पता नहीं मैं क्या कर बैठूँगी।
आना, इसमें मेरी कोई गलती नहीं है। मेरे पास तो इतना वक्त ही नहीं था कि ट्रांसलेशन ऑफ़िस जा पाऊँ या ट्रांसलेशन को चेक कर पाऊँ। मैंने आना को ये काम दिया था, उसी से कोई गलती हुई होगी।
Yana?
हाँ, Yana ने कल ही मुझसे वो स्क्रिप्ट ले ली थी और आज सेट पर स्क्रिप्ट लेकर आई थी।
क्या वो यहाँ है? क्या वो अभी यहाँ है? Yana, मुझे इसी वक्त तुमसे बात करनी है।
आना प्लीज़ हमें बताइए, आप उस वक्त ऐसा बेहुदा सवाल क्यों पूछ रही थी और वो शराब पीने वाली बात आपको कहाँ से पता चली?
आना, क्या बता सकती हैं आज क्या हुआ था?
आना, आप प्लीज़ हमें बताइए, क्या आपको लगता है कि अब ये मुद्दा इंटरनेशनल स्कैंडल बन सकता है?
मेरे पास कोई कमेंट नहीं है, मुझे जाने दो प्लीज़।
कीप रोलिंग। क्या सच में आप बेहोश हो गई थी कि बेहोशी का दिखावा कर रही थी? हमें जानना है।
प्लीज़ मुझे अकेला छोड़ दो।
Thank you.
ये सब तो बहुत ही बुरा हुआ है। अब आना के साथ क्या होने वाला है?
मुझे तो उस पर बहुत तरस आ रहा है।
मुझे नहीं आ रहा। एक टीवी स्टार की इमेज संभाल पाना बड़ा मुश्किल काम होता है। ये सब उसके बिहेवियर का नतीजा है। उसने शो की तैयारी नहीं की थी और ऐसा इसलिए क्योंकि वो ओवर कॉन्फिडेंट थी और वो हर किसी से बदतमीजी से पेश आती है। ना किसी की इज़्ज़त करती है और ना ही किसी को कुछ समझती है।
ये तुम क्या कह रहे हो? शांत हो जाओ, हमें पूरी बात पता नहीं है कि आखिर हुआ क्या है।
उसकी बहुत इंसल्ट हुई है, ये हुआ है। आपने उसके चेहरे पे लुक नहीं देखा था क्या? अगर उसकी जगह मैं होता तो उसी वक्त गलती के लिए माफ़ी मांग लेता और वो वहाँ खड़ी खड़ी सबका मुँह देख रही थी।
आपको ऐसा नहीं कहना चाहिए। उससे आज एक गलती हो गई, इसका मतलब ऐसी बातें करेंगे क्या आप?
उसके साथ हमारी भी इज़्ज़त जुड़ी हुई है। उसकी इस हरकत की वजह से हमें अपने लॉयर्स को भी इन्वॉल्व करना पड़ेगा।
वो शो के आखिर में बेहोश हो गई थी। क्या पता वो शो के दौरान बीमार फील कर रही हो, इसीलिए उसके मुँह से ये सब निकल गया हो गलती से।
जो भी हो, अब वो पक्का बीमार हो गई है, दिमागी तौर से बीमारी है। उसका साथ देना होगा क्योंकि हमारे परिवार का हिस्सा जो है। हम्म।
हाँ माँ, आप बिल्कुल सही कह रही हैं। रिशा?
हाँ, मैं सुन रहा हूँ कि तुम मुझे क्या कहना चाह रही हो।
मुझे जानना है तुम अचानक मुझे अपनी मेकअप लाइन प्रमोट क्यों नहीं करने दे रहे। हाँ मैं जानती हूँ, लेकिन हम दोनों ने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है। हमारे बीच एक डील हुई थी। तुमने मुझे खुद ही कहा था कि तुम मुझे अपने ब्रांड के एम्बेसडर बनाना चाहते हो। मेरे शो का इससे क्या लेना देना? ये एक छोटी सी गलतफहमी है। हाँ, फोन काट दिया उसने। उसने मेरे मुंह पर फोन काट दिया। आह, टिमोथी मेरी बात सुनो, मैं बता सकती हूँ कि क्या हुआ। ये है मेरी स्टूपिड असिस्टेंट, उसने गलती से किसी और शो की स्क्रिप्ट मुझे थमा दी और हमारा शो सर्कस बन गया। मैं अभी गाड़ी से यहाँ तक पहुँच नहीं सकती।
आना, आज सेट पर तुम्हारा बिहेवियर माफ़ी के लायक बिल्कुल नहीं है। तुमने हमारी इमेज खराब कर दी है, स्कैंडल खड़ा कर दिया है, जहां तक कि तुमने मेरी रेपुटेशन को भी खतरे में डाल दिया है। मैं यहाँ तुम्हें फायर करने के लिए आया हूँ। मैं आज इसी वक्त शूट कैंसिल कर रहा हूँ और हमारे कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक आज तुम्हारी वजह से हुए पूरे नुकसान की भरपाई भी तुम ही खुद करोगी।
पर ऐसे कैसे? टिमोथी मेरी बात सुनो, मैं तुमसे।
अपना कॉन्ट्रैक्ट ध्यान से पढ़ लो आना, खासकर डैमेज क्लॉज को खुली आंखों से पढ़ो। तुम चाहो तो कोर्ट जा सकती हो, ये तुम्हारा लीगल राइट है।
इस बात से कोर्ट का क्या लेना देना? मुझे पैसों की परवाह नहीं है। एक बार तुमने खुद ही कहा था कि मैं बेमिसाल हूँ और मैं एक टीवी स्टार हूँ जिसके लिए पब्लिक पागल है। क्या आज तुम मुझे इतनी आसानी से फायर करोगे, सिर्फ एक छोटी सी गलती की वजह से? हाँ, मैं जानती हूँ मुझसे बड़ी गलती हुई है, लेकिन मैं अभी भी सब ठीक कर सकती हूँ। मैं सारे कंटेस्टेंट से माफ़ी मांग लूंगी, अपनी गलती भी मान लूंगी, लेकिन तुम इस तरह मुझे फायर नहीं कर सकते। एक स्कैंडल तो अच्छी पब्लिसिटी होता है। इमेजिन हमारी रेटिंग्स कितनी बढ़ जाएंगी।
आना, क्या तुम्हें इंग्लिश बोलनी भी आती है? क्योंकि मुझे पूरा यकीन है कि तुम्हें कुछ भी पता नहीं था कि कंटेस्टेंट उस वक्त क्या बात कर रहे थे। मुझे लगा ही था। क्या तुमने स्क्रिप्ट को पढ़ा भी था? क्या तुमने कंटेस्टेंट की बायोग्राफी पर ध्यान दिया था?
मैंने कहा था मेरे असिस्टेंट्स।
है ना? तुम्हारा बिहेवियर और तुम्हारे बोले हुए झूठ एक दूसरे से मेल नहीं खा रहे हैं। और अब मैं तुम्हारे साथ दोबारा कभी भी काम नहीं करूंगा। गुड बाय। और जितना जल्दी हो सके मेरे सेट से चले जाओ।
आना, आप बताना चाहेंगे क्या हुआ था आज?
लाइव शूट के दौरान हुए स्कैंडल के बारे में कुछ कहिए। आपके फ्यूचर प्लान्स क्या हैं? क्या अभी भी आप नेचुरल ब्यूटी के साथ रहेंगी?
आना प्लीज़ सुनिए।
हमें बताइए, क्या आपको इस स्कैंडल की वजह से इस शो से निकाल दिया गया या वजह कुछ और है?
क्या आप कुछ कहना चाहेंगी ma'am?
No comments.
Keep rolling.
चलो यहाँ से चलते हैं। आप लोग रास्ते से हट जाइए प्लीज। शांत हो जाओ ना, सब कुछ ठीक हो जाएगा, चिंता मत करो। मैं तुम्हें घर ले चलता हूँ।
पहले मुझे अपनी बहन से बात करनी है।
Yana से? क्यों?
कुछ ज़रूरी बात है। वो है कहाँ?
मैंने उसे टीवी चैनल की बिल्डिंग की तरफ जाते हुए देखा जब मैं यहाँ आ रहा था।
मुझे उसके पास ले चलो।
मेरे हिसाब से तुम्हें घर चलना चाहिए, उसके बाद इस बारे
मैंने कहा ना, मुझे पहले अपनी बहन से बात करनी है। सब तुम्हारी गलती है, सब तुमने किया है, मुझे निकाल दिया गया है। अब तो तुम खुश होगी ना, सब कुछ बर्बाद हो गया।
मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, किसने तुम्हें निकाल दिया और कहाँ से?
ज्यादा मत बनो। तुम जानती हो कि तुमने मुझे गलत स्क्रिप्ट दी है। तुम चाहती थी मेरा शो खराब हो जाए।
सॉरी, मुझसे ज़रा सी गलती हो गई। मैं ट्रांसलेशन ब्यूरो से गलत स्क्रिप्ट ले आई थी।
तुम झूठ बोल रही हो।
मेरे ऊपर चिल्लाना बंद करो, खुद ही चेक कर लो। टाइटल पेज के ऊपर शो का नाम बिल्कुल सही लिखा था। मुझे क्या पता था उसके अंदर पूरी स्क्रिप्ट गलत है। मैं अपनी गलती के लिए शर्मिंदा हूँ, मैंने जानबूझकर नहीं किया।
मुझे तुम पर भरोसा नहीं।
वो तुम्हारी प्रॉब्लम है। <clears throat> लेकिन एक बात अभी तक मेरी समझ में नहीं आई, तुम्हें उसी वक्त पता क्यों नहीं चला कि उसमें क्वेश्चंस गलत लिखे हैं? शायद तुमने तैयारी नहीं की थी। मुझे तो लगा था तुम इंग्लिश बोलने में एकदम स्मार्ट हो। मुझे तो इंग्लिश आती ही नहीं, लेकिन तुम्हें तो आती ही है ना? हम्म।
हम्म।
क्या हुआ? सब ठीक तो है? तुम्हें मदद की जरूरत है?
तुम मेरी मदद के लिए कुछ भी नहीं कर सकते। आना को नेचुरल ब्यूटी से निकाल दिया गया है और उसके साथ मुझे भी निकाल दिया गया है। हाँ। मैं यहाँ इस उम्मीद से आई थी कि शायद मुझे यहाँ कॉस्ट्यूम डिपार्टमेंट में जॉब मिल जाएगी। मैं तुम्हें सच बताऊंगी तो तुम मेरा यकीन नहीं मानोगे।
मुझे याना को वो स्क्रिप्ट देने से पहले एक बार सोच लेना चाहिए था।
याना, उसका इससे क्या लेना देना है?
मैंने याना से मदद मांगी थी कि वो ट्रांसलेटर के पास ये स्क्रिप्ट लेकर जाए और वो ट्रांसलेटेड स्क्रिप्ट वापस लेकर आ जाए, लेकिन वो लास्ट मोमेंट पर स्क्रिप्ट लेकर आई। चेक करने का वक्त ही नहीं था। ये सब याना की वजह से हुआ।
इतने वक्त से तुम कहाँ थे? मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा था।
हाय।
हेलो, तुम अपने रेस्टोरेंट के काम से बहुत ज्यादा थक गए हो शायद। मैं अभी तुम्हारा मूड अच्छा कर देता हूं मेरे दोस्त।
हाँ, जल्दी कर।
हाँ। हम्म, है ना एकदम चकाचक। तुम्हारा जो सूट मैंने खराब किया था ये उससे तो कहीं बेहतर है। मैंने डैनिलो के लिए एक नया सूट खरीदा है, लेकिन वो उसे ट्राई ही नहीं करना चाह रहा। हॉस्पिटल का काम करते करते वो बहुत कमजोर हो गया है।
बहुत अच्छा सूट है।
चलो, मुझे खुशी हुई कि तुम्हें पसंद आया, लेकिन तुम्हारी शक्ल पर बारह क्यों बजे हुए हैं? कहीं ये तुम्हारी गर्लफ्रेंड की भतीजे के उस टीवी वाले स्कैंडल की वजह से तो नहीं है? मैंने भी वो तमाशा देखा था।
तो सही कह रहा है।
फिर परेशानी क्या है भाई? अपनी गर्लफ्रेंड से तेरा पैचअप हो गया ना? हमने तेरे सारे कर्ज भी चुका दिए हैं। आज तुझे नया सूट भी मिल गया है, तो फिर प्रॉब्लम क्या है?
सब लोग यही इंतजार कर रहे हैं कि मैं ल्यूबा को कब प्रपोज करूं। वो खुद भी मुझे बहुत हिंट्स देती है, लेकिन मेरी समझ में नहीं आ रहा कि मैं उसे सच्चाई कैसे बताऊं कि मेरा एक बेटा है जिसे मैं छुपा रहा हूं, और एक दिन ल्यूबा को इस सच्चाई का पता चल जाएगा, और जब उसे पता चलेगा कि मेरा एक बेटा है तो वो मुझे मार डालेगी।
तुम सही कह रहे हो, इस सिचुएशन में तेरी जान को खतरा है।
हम्म।
आना, मैं तुम्हारे लिए चाय बनाकर लाती हूँ।
कोई ज़रूरत नहीं, थैंक्स।
मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ आना कि तुम परेशान मत हो, हम सब तुम्हारे साथ हैं। ये बुरा वक्त गुजर जाएगा, हम सब यहाँ हैं।
आपको कैसे पता? क्या आप कुछ ऐसा जानती हैं जो मुझे नहीं पता?
नहीं, इससे ज्यादा किसी को कुछ नहीं पता है। लेकिन आना, याद रखो, लोग सब कुछ भूल जाते हैं। दुनिया ऐसी ही है।
मेरा टीवी करियर हमेशा के लिए बर्बाद हो चुका है।
ये मेरा अंत है।
तुम ज्यादा ही सोच रही हो। तुम टैलेंटेड हो, खूबसूरत हो। तुम अपनी जिंदगी में टीवी के अलावा बहुत कुछ कर सकती हो। बस तुम्हें सावधानी से काम करने की जरूरत है। सही वक्त का इंतजार करना है।
ऊंचाइयों से गिरने में बहुत तकलीफ होती है आना। अपनी गलतियों से सीखने की कोशिश करो और खुद को एक बेहतर इंसान बनाओ। मेरी सलाह तो यह है कि तुम पब्लिक से माफी मांग लो और सिर्फ अपने कंटेस्टेंट से ही नहीं, उनसे भी माफी मांगना जिन्हें तुमने हर्ट किया है, और उनसे कहना कि तुम ये दोबारा नहीं करोगी।
हम्म हम्म।
हाँ, मैं ये जानती हूँ, मैं सब जानती हूँ। मैं माफ़ी मांगना चाहती हूँ, लेकिन मुझे फायर कर दिया गया। अब मैं उसके सामने गिड़गिड़ाकर अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट हर्ट नहीं कर सकती हूँ। लेकिन सब बर्बाद हो गया, बर्बाद। मुझे वैसे भी माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं है। ये सब मेरी बहन की वजह से है। उसने जानबूझकर फोल्डर को मिक्स कर दिया और मुझे गलत स्क्रिप्ट पकड़ा दी।
इसमें तुम्हारी बहन की कोई गलती नहीं है, सारी गलती तुम्हारी है आना। तुम प्रेशर को हैंडल नहीं कर पाती हो। तुम प्रॉब्लम्स को देखकर बौखला जाती हो और फिर इल्जाम किसी और पर लगा देती हो। यही तुम्हारा एटीट्यूड है। तुम्हें अपना एटीट्यूड बदलना होगा। जिस कैरियर के लिए तुम इतनी डेस्परेट थी, उसे बरकरार करने के लिए तुम्हें मेहनत भी करनी चाहिए थी। इसके साथ यही होना था।
मैं कब से कॉल कर रही हूँ, वो मेरा कॉल ही नहीं उठा रही है। डेनिस से मेरी बात हुई, उसने कहा कि उसने फ़ोन स्विच ऑफ किया है। वो रिपोर्टर्स के सवालों का जवाब देते देते थक गई है।
भाभी प्लीज आप शांत हो जाइए।
शांत कैसे हो जाऊं मैं? मेरी बेटी तकलीफ में है, तुम सबने मुझे रेस्टोरेंट में क्यों नहीं बताया? मेरे आते ही टीवी ऑफ कर दिया। तुम्हें क्या लगा मुझे पता नहीं चलेगा? जान पहचान वाले हर इंसान ने मुझे कॉल किया, हर तरफ उसी की चर्चा हो रही है।
हमें समझ नहीं आ रहा था आपको कैसे बताएं, हम आपको हर्ट नहीं करना चाहते थे।
हम्म हर्ट तो मैं वैसे भी हुई हूँ।
हेलो।
हेलो,
तुम वहां से आ रही हो ना? आना अब कैसी है? डेनिस ने बताया कि तुम शूट के बाद उससे मिली थी।
क्या वो बहुत परेशान थी? उसने कुछ बताया कि वो क्या करने वाली है?
क्या उसने तुमसे कुछ कहा?
आना इस वक्त बहुत गुस्से में है। वो परेशान है, लेकिन लगता है वो जल्दी ठीक हो जाएगी। और जब ऐसा होगा, मैं फिर से वार करने के लिए तैयार रहूंगी।
ये लीजिए, थोड़ा और पानी पी लीजिए।
आज नेचुरल ब्यूटी टीवी शो के शूट के दौरान एक बहुत ही अनएक्सपेक्टेड स्कैंडल हो गया है। किसी को ऐसी उम्मीद नहीं थी कि आज जब इस शो में कनाडा और यूएस से हर बड़े बड़े देश से जानी मानी हस्तियों को इस शो में इनवाइट किया गया था, तो इस शो की आप सबकी चहेती होस्ट आना उन महान हस्तियों से अजीबो-गरीब सवाल पूछने लग गई।
प्लीज आप हमें बताइए, आज शूट के दौरान क्या हुआ था? क्या आप सच में बेहोश हो गई थी कि या कोई drama था?
देखो, मुझे अकेला छोड़ दो।
टीवी बंद कर दो प्लीज।
लीलिया ने भी इस मौके का अच्छा खासा फ़ायदा उठा लिया है।
जो सलूक दूसरे रिपोर्टर्स ने तुम्हारे बहू के साथ किया है, उनके मुकाबले तो लिली एक एंजल है। और अच्छा ही है अगर हमारे अपने ही चैनल स्टोरी को कवर किया है, वरना हर कोई कैरोलिना पर यह इल्जाम लगाता कि उसने अपनी ननंद की तरफदारी की है। फैमिली मेंबर होने के नाते आना को सपोर्ट कर रही है।
आज मैं इससे बहुत थक चुकी हूँ, मैं सोने जा रही हूँ।
ठीक है, जाओ।
गुड नाइट बेटा।
Good night.
अब बताओ बेटा, आना की हालत अब कैसे है?
ग्रैंडमा ने उसे कुछ नींद की गोली दे दी है। वो सोने की कोशिश कर रही है।
तुमने कुछ सोचा है कि इस मीडिया सर्कस को हैंडल कैसे करना है? जानते हो, मुझे लगता है कि हमें अपने लॉयर्स की टीम को बुलाना चाहिए। वही मीडिया पर प्रेशर बनाकर इस पूरे मामले को रफा दफा कर सकते हैं।
डैड, हम ऐसा कुछ नहीं करने वाले हैं। मुझे इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि रिपोर्टर्स क्या कह रहे हैं, वो क्या छाप रहे हैं, उन्हें जो छापना है वो छापें। जरूरत पड़ने पे मैं उन पर केस कर दूंगा। मैं कल कुछ मीडिया पर्सनल से बात करता हूँ और एक ऑफिशियल स्टेटमेंट देता हूँ।
हम्म
कैरोलिना एक प्रेस कॉन्फ्रेंस अरेंज कर देगी। उसने मना किया था, लेकिन मैंने उसे किसी तरह समझा लिया।
और आना, क्या कॉन्फ्रेंस में वो भी कुछ बोलेगी?
नहीं, मुझे नहीं लगता कि एना को इन सब चीज़ों में पड़ना चाहिए। वो इमोशनल हो जाएगी और हमारे लिए ये सही नहीं होगा।
आना के लफड़ों में तुम क्यों पड़ रहे हो?
क्या आप मॉम के लिए ऐसा नहीं करते?
मैं उसकी मदद करता, उसे अकेला नहीं छोड़ता।
गुड मॉर्निंग। क्या मैं तुम्हारे साथ बैठ सकती हूँ? मुझे तुम्हारे साथ कुछ बातें करनी है।
किस बारे में?
बात यह है कि नेचुरल ब्यूटी शूट कैंसिल हो गई है, तो अब मेरे पास मरिया टीवी में काम करने के लिए वक्त है। तो क्या मैं तुम्हारे चैनल में काम कर सकती हूँ? मेरे फोर्ट्रेस शो में। मैं जानती हूँ कि एक बार मैंने तुम्हारे साथ बहुत ही रूखा बिहेव किया था, लेकिन वो थकावट की वजह से था। मैंने कुछ ज़्यादा ही काम ले लिया था।
मेरे चैनल को अब तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है।
कैरोलिना, मैं तुमसे भीख मांगती हूँ। प्लीज़ मुझे मरिया टीवी में जॉब दे दो, ये मेरे लिए बहुत मायने रखता है। मैं प्रॉमिस करती हूँ, मैं बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे एक साथ काम नहीं करूँगी। मैं कम पैसों में भी काम करूँगी। हम कितना अच्छा कर रहे थे। तुम्हारी चैनल की रेटिंग्स बहुत ही हाई थी। तुम्हें तो याद ही होगा ना? चैनल के लिए और हमारी फैक्ट्री दोनों का ही फ़ायदा हो रहा था। इस बार मेरे पास और बहुत अच्छे आइडियाज़ हैं।
नहीं आना, मैं तुम्हें दोबारा चांस नहीं दे सकती। तुमने शो छोड़ दिया था, तुमने तो मेरी इंसल्ट भी कर दी थी। मैं ये गलती दोबारा नहीं दोहरा सकती। और अभी तुम पूरी तरह बेरोजगार नहीं हुई हो। तुम अभी भी हमारी कंपनी में डेनिस की मैनेजर के तौर पर काम कर रही हो ना?
तो क्या ये तुम्हारा फाइनल डिसीजन है?
हाँ।
कैसे? तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो?
क्या हुआ?
मैं अभी अभी कैरोलिना से बात करके आ रही हूँ। मैंने उसे काम देने के लिए कहा था उसी शो में जो मैंने बेसिकली खुद क्रिएट किया था, समझ रहे हो? और उसने मुझे साफ इनकार कर दिया। वो अच्छी तरह जानती है कि इस वक्त मुझे मदद की जरूरत है, मुझे सपोर्ट चाहिए, और उसने साफ इनकार कर दिया।
एना, मेरी बात सुनो, मुझे नहीं लगता कि तुम्हें टेलीविजन के काम पर वापस जाना चाहिए, एटलीस्ट कुछ दिनों के लिए।
क्यों दूर रहूं? तुम्हें लगता है सिचुएशन हैंडल नहीं होगी? तुम्हें लगता है मुझसे नहीं होगा?
नहीं, मेरा कहने का मतलब वो नहीं है। मुझे तुम पर विश्वास है, लेकिन पहले हमें इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालना होगा। हमें फिगर आउट करना पड़ेगा कि एग्जैक्टली
फिगर आउट करने जैसा कुछ नहीं। मैंने ये बात सौ बार समझाई है। याना ने फोल्डर्स को मिक्स कर दिया था, इसमें मेरी गलती नहीं थी।
ये सब इस वक्त मायने नहीं रखता है। मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं तुमसे ही गलती हुई है और वो तुम्हें फिगर आउट करना होगा।
हनी, तुम अच्छी तरह से जानते हो कि मुझे एक्सीडेंट के बाद इंग्लिश समझने में प्रॉब्लम है। मैं अपनी इस प्रॉब्लम के बारे में टीवी पर खुलेआम सबको नहीं बता सकती हूँ। मैंने हालिया को इंग्लिश ट्रांसलेशन करवाने के लिए कह दिया था और उस शो में बुरी चीजें हुई तो सब बर्बाद हो गया। ओह हनी, मेरी बात सुनो, तुम्हें कैरोलिना से बात करनी होगी। प्लीज उससे कहो कि वो मेरी पुरानी जॉब वापस दे दे, प्लीज।
नहीं, मैं ये नहीं कर सकता। ऐसा नहीं हो सकता है। कैरोलिना ही चैनल के सारे काम हैंडल करती है। मैं अपना डिसीजन उस पर थोप नहीं सकता हूँ। मैं ऐसा कभी नहीं करूंगा।
तुम सब मेरे खिलाफ हो, सब के सब। तुम कहते हो तुम मेरी मदद करोगे, लेकिन हकीकत में तुम सब कुछ और ही कर रहे हो। जुबान मीठी है लेकिन दिल के खोटे हो। मैं तुम सबसे नफरत करती हूँ।
Anna, Anna, मुझे खुशी है कि आप सबने इस कॉन्फ्रेंस के लिए अपना कीमती वक्त निकाला। मैं आप सबसे एक ऑफिशियल स्टेटमेंट शेयर करना चाहता हूँ उस हादसे के बारे में जो मेरी बीवी के साथ हुआ। एना डब्रोवोल्स्की किसी को अफेंड नहीं करना चाहती थी। एक मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई, एक ऐसी मिसअंडरस्टैंडिंग जिसके लिए वो शर्मिंदा है। जल्द ही वो आप सबसे बात करेंगे और आपके क्वेश्चनों का जवाब देंगे, लेकिन तब तक आप उन्हें अकेला छोड़ दीजिए। हम सबसे गलतियां हो जाती हैं और हम सबको अपनी गलतियां सुधारने का एक मौका तो मिलना ही चाहिए। क्या आपने कभी कोई गलती नहीं की? एना डब्रोवोल्स्की एक प्रोफेशनल है और आपको उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। वो बहुत टैलेंटेड है और वो अपने काम को बखूबी जानती है। उन्होंने अपने काम से इस प्रोग्राम को व्यूअर्स के लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग बनाया है। सिर्फ कुछ ही महीनों में उन्होंने हजारों लोगों के दिल जीत लिए। मुझे अपनी बीवी पर नाज है और मैं पूरी तरह उसे सपोर्ट करता हूँ। गुड इवनिंग।
काश ये इवनिंग वाकई गुड होती।
आपने ऐसा क्यों कहा?
बेटा, आना ने खुद को रूम में बंद कर लिया है और बाहर नहीं आ रही है। हमें बहुत टेंशन हो रही है।
हमने उसकी माँ को भी बुलाया है, लेकिन वो उनसे भी बात नहीं करना चाहती है।
हाँ, हम समझते हैं वो परेशान है और वो अकेला रहना चाहती है, पर उसे कुछ खाने की ज़रूरत है।
मैं देखता हूं। एना, एना प्लीज दरवाजा खोलो। एना, मैं डेनिस हूं। कुछ गड़बड़ लग रही है।
तुम चिल्ला क्यों रहे हो? आखिर हुआ क्या है?
एना!